किरन की रस्वई से में आपका बहुत स्वागत है और आज में बनानी जा रहे हूं कटल की मजेदार सबजी जो कि बहुत तेसी लगती है खाने में और वेज लोगों के लिए ये नौन वेज का काम करती है इसमें इतना प्रोटीन होता है और खाने में भी बहुत अच्छी हमें ग्राइम क fragrance आपको अर्श बता रहे हैं सबसे पहले मैंने कथल छिलका उतार कर वं छोते पीसे में कisu काते.. जादा छोटे नहीं काटे.. ऋबीज सात में काटे हैं....ॅर छिलका मैं इस मेंडी घ्रड़े जादा रखती है.. तो मैंने टमाटल वू प्याज की ग्रेवया, मैंने 4 भड़े टमाटर है, तीं हरी मिर्श लेकर, मिकसर में ग्राइब किया याज मैंने पांच लिया हैं बड़े और उसमें लशन की कलियां लिया हैं 5 और अद्रक छोटा इंच लिया ऊथा एंच बाएवा दही और में इसके साथ ले रहे हुं एक कटोरी पूरा भर कर दही और मेलोंगी देगीमिर्च एक चमछ जीरा आधा चमछ आधा चमछ हल्दी मेधा इस पर सिर दाधा चमछ पर पीषा बीधर अधा चमछ लाल मिर्च और गरम मसाला आधा चोटा चमज तो आए दोस्तों बनाते हैं कठल की मज़ेदार सबजी सबसे पहले मैंने कठाई को गैस पे रखे तेल गरम करने के लिए रखाया क्योंकि मुझे कठल सबसे पहले फ्राई करना है दीफ्राई मैं इसको करूंगी और लाइट ब्राउन होने तक इसे मैं पकाऊंगी तो तेल मेरा गरम हो चुका है और मैं आए इसमें कठल के पेसिस डालती हूं दो मुझे इसे नंकती नंत्र फें नंत्ली तरह इसे तक पकाना है DJ मैं इसे गुष्टियंकि पूरा में न управादे ने ό amplifier आए इसे पुद्वट्वरे ब्राउन होने तक पना है जोंकि पूरा मैं नेक सी जाना पाना क्योंकि हम ग्रेवी में भीर से पकाएंगे तो इससे हमें लाइट आउंप में तर पकाना है और हमें बेट करना है कुल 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 हो जाते हैं यह तरले के बाद करें अब तर पर इस तरह निकाल ने ताकि एक शॉट्टे गलाब का निकल जा और अब मुझे सब्जी बनाने के लिए गठल की इतना रिफाइन नहीं चाहिए तो मैं इसमें से रिफाइन निकाल दूँगी और थोड़ा सा ही रखो लिए मैंने इसमें एक बड़ा चमच रिफाइन लिया है सब्जी कटल की ग्रेवी बनाने के लिए इसमें में जीरा यॉजेयरा डाल रही हूँ जीरा ब्राउन होने संदी में इसके बार मेरा ये ओनियन गार्लिक और जिंजर का पेस्ट इसमें डालने जा रही हूँ अभी देखे, जीरा मेरा ब्राउन हो रहा है, इसे में पकाना है, ब्राउन होने दख पेश करना है इसे, क्योंकि कठर की ग्रेवी से भी बहुत अचा टेस्ट आता है, तो इसे ग्रेवी पर ही सबकुल डिपैंड करता है, इसे ग्रेवी हमें बहुत अच्छी बनानी है, और दही से एक टर में बहुत अच्छा टेस्ट आता है, तो कसूरी में इतनी तो हर सब्जी का स्वात बढ़ा देती है, देखे मेरे प्याज और लुसन अज्रा का पेस्ट अब में इसमें टमैटो और चिली का पेस्ट डाले है, तो में इसमें सारे मसाले डालेगी, क्योंकि कठ़ल का टेस्ट तलने के बाद बिल्कुल तीका होता है, तो में मसाले में डालेगी, उसी से सारा इसका फ्लेवर आएगा, डाला है नमक, अब में डाल रही हूँ अगला पावडर दाल रही हूँ, जिससे गालवाथ उच्छा है मारी ग्रेवी का ज़से गरम अजने हा अच्छा एकलर बाफ। करेस्ट आएगा, ट्रूंकि करेस्स कसूरी मेथी अब इससे मुझे खोड़ेट पकाना है उसके बाद जो मारा गईवी कमीन इन डिल्टियस है इससे मैं डालोगी अब मुझे टमैटो के साथ मसालों को और सारे टेस्ट को पकने देना है जब तक यह साइडोसे से आईल ना निकले मेरे पका हुआ दखे ना तब तक मुझे इससे पकाना जब तक यह मेरे ग्रेवी पक रही है मैं थोड़ा दहीं को मिक्स कर लूँगी साथ में मुझे ग्रेवी भी हिलाते रहना है पर अब ये शारी देना में इससे पूर कर दोंगी कर दोंगी ना इससे अच्छतरह समीच पूर देशी पकाऊंगे।ıldों आपन्ग ना पहुतं एंच ज़गे ना पंच शाचतों देखें कितना अच्छा कलर आ रहा है नहीं टाने के मांदर बहुत अच्छी आ रही है सारे मसालों की अच्छी तरह मिलिक्स करना है अब देखें बिफोल्ट रेस्टोरन्ट ग्रेवी हमारी त्यार हो रही है देखें दोस्तोरों मेरी ग्रेवी त्यार है रखी भी फट चुक्की है इसके अंदर और अब मैं यह कठछ जो मैंने प्राइ किया हुआ हूँ इसमें डाल गई मेरा कठल मसालेदार बिलकुल त्यार है और इसे आप खाईए और अनन लीजिए किरन की रहसोई पे को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें थैंक यू सो मुँच करें जरूर करें जरूर करें बॉक्स